बॉलीवुड गाने तो अक्सर लोगों की जुबां पर चढ़ जाते हैं, लेकिन कई बार टीवी शो के लिए भी कुछ गाने ऐसे बन जाते हैं जो कि सुनने में लोगों के दिल में उतर जाते हैं, जो इतने फेमस हो जाते हैं जिसकी कल्पना राइटर और सिंगर भी नहीं कर पाते हैं। ऐसा ही कुछ गाना साल उन्नीस सौ नवासी में हुआ था। उन्नीस सौ नवासी में बना था, जब एक टीवी शो के लिए गाना बनाया गया और वह इतना हिट हुआ कि आज भी लोगों को गुनगुनाते हुए देखा जा सकता है, जिसे आपने भी सुना होगा, जो कि मज़ेदार और प्यारा गाना था। और सबसे खास बात यह है कि यह गाना बच्चों के लिए बनाया गया था, लेकिन यह गाना ना सिर्फ बच्चों के बीच बल्कि यह पूरे देश भर में हिट साबित हुआ था। इस गाने के गीतकार थे गुलजार साहब और इस गाने के लिए वह हट पर अड़ गए थे। आइए इस गाने के बारे में आपको बताते हैं। साल उन्नीस सौ नवासी में दूरदर्शन पर एक शो शुरू हुआ था जिसका निर्देशन होमियो कुरुगावा ने किया था। यह शो रुडयार्ड किपलिंग की कहानी पर आधारित था और इसका नाम था द जंगल बुक। इस शो के बावन एपिसोड बनाए गए थे। पहला शो गांधी जयंती के मौके पर दो अक्टूबर को रिलीज किया गया था। इस शो का मुख्य किरदार था मोगली, जिसके इर्द गिर्द पूरी कहानी घूमती है। द जंगल बुक पर कई नाटक और फिल्में भी बनाई जा चुकी हैं। द जंगल बुक का नाम पढ़कर आप निश्चित तौर पर समझ गए होंगे कि हम किस गाने की बात कर रहे हैं। यह गाना है जंगल जंगल बात चली है, पता चला है, चड्डी पहन के फूल खिला है, फूल खिला है। इस टाइटल गीत को गुलजार साहब ने लिखा था। जब ये गाना शो के मेकर्स के पास पहुंचा तो उन्हें लगा कि यह दूरदर्शन के हिसाब से थोड़ा सही नहीं है, तो उन्होंने कहा कि गाने में सब सही है, बस इसमें चड्डी शब्द को हटा दीजिए। गुलजार साहब ने साफ इनकार कर दिया था। मेकर्स ने कई बार रिजेक्ट किया, लेकिन गुलजार साहब ने यह कह दिया कि यह फूल चड्डी में ही खिलेगा। शो रिलीज होने के लिए तैयार था, इसमें कोई भी बदलाव करने का समय नहीं था और दूरदर्शन के पास इतना समय भी नहीं था कि टाइटल सॉन्ग वापस किसी और से लिखवाया जाए। आखिरकार दूरदर्शन के द जंगल बुक के लिए गुलजार का लिखा हुआ गीत चलाया गया।
जंगल जंगल बात चली है, पता चला है। जंगल जंगल बात चली है, पता चला है। अरे चड्डी पहन के फूल खिला है, फूल खिला है।
इसका संगीत विशाल भारद्वाज ने दिया था और इसे अनमोल सचदेव ने आवाज दी थी। यह गाना जैसे ही रिलीज हुआ ऐसा हिट हुआ कि पूरे देश भर में बस यही गाना सुनाई पड़ता था। आज भी बच्चों के बीच में यह गाना बहुत लोकप्रिय है। जैसे ही पहली लाइन जंगल जंगल बात चली है सुनाई पड़ती है, अगली लाइन खुद ही गुनगुनाने लगते हैं। इस गाने के बारे में आपके क्या विचार हैं, हमें कमेंट में बताना। लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना मत भूलना। धन्यवाद।